आज सिंपल से लेकिन स्पेशल से matar mashrum आलू की एक ऐसी recipe मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जो आपको अच्छी लगेगी। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की recipe आपके लिए हेल्पफुल होगी। और यदि recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सबस्क्राइब करें, इसे एक साइड कर दें और अपना फीडबैक भी मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में दीजिएगा कि आपको मेरी recipe कैसी लगती है और आगे मैं किस तरीके की recipe आपके साथ शेयर किया करूँ। चलिए आज बना लेते हैं हम सिंपल सी लेकिन बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट matar mashrum आलू की टेस्टी सी सब्ज़ी। इसके लिए मैंने mashroom लिया एक पैकेट, इसको हमने यहाँ पर साफ़ कर लिया, पानी में डाल दीजिएगा आप धो के, ज़रूर से पानी में रखिएगा। आलू मैंने थोड़े से यहाँ पर बॉयल कर रखे हैं, छोटे साइज़ के आलू थे मेरे पास। प्याज हम सबसे पहले यहाँ पर हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे, तो आज अलग तरीके से बना रहे हैं, झटपट बन के तैयार होती है सब्ज़ी और खाने में स्वादिष्ट अच्छी लगती है। प्याज और लहसुन को ही हम अलग ग्राइंड करेंगे, बिना पानी का इसको ग्राइंड करेंगे, इसमें हमें मॉइस्चर नहीं चाहिए, तो प्याज और लहसुन को ही पहले ग्राइंड करेंगे, टमाटर वगैरह हम बाद में ग्राइंड करेंगे। इसको हम निकाल लेते हैं। यहाँ पर मैंने साथ में दो टमाटर भी लिए थे और हरी मिर्च और अदरक को हमने यहाँ पर कट कर लिया है, इसको भी साथ में यहाँ पर ग्राइंड कर लेते हैं। दोनों चीज़ों का अलग-अलग ही ग्राइंड करेंगे। प्याज और लहसुन को ज़्यादा भूनना होता है, यानी कि उसको अलग भूनना होता है। यदि हम इनके साथ इसको ग्राइंड कर लेते हैं तो टमाटर में पानी की मात्रा ज़्यादा रहती है, इसमें भुनने में भी समय लगेगा, तेल की मात्रा भी ज़्यादा लगती है, तो इसलिए प्याज और टमाटर को हम अलग-अलग ग्राइंड करेंगे और अलग-अलग ही भूनेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले एक कढ़ाई ले ली, दोनों चीज़ों को हमने ग्राइंड कर लिया है। यहाँ पर जो भी आप तेल इस्तेमाल करते हो, vegetable तेल या घी, अच्छा ही रहेगा दोनों चीज़ें। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो हमने आलू बॉयल किए थे इनको मैंने हाथ से थोड़े से पिचका लिया था। ऐसे करना ज़रूरी है, या तो फिर आप इसको फ्री कर लीजिएगा और अच्छा सा गोल्डन कलर आने देंगे। थोड़ा सा ही यहाँ पर तेल का इस्तेमाल किया है हमने, एक या दो चम्मच के बराबर, जितना हम यहाँ पर सब्जी के लिए डालते हैं तेल उतना ही हमने डालना है। और आलू में अच्छा सा कलर आना चाहिए। आलू को इस तरीके से ना करची की सहायता से हम दोनों तरफ से इसकी साइड चेंज करते जाएंगे। दो से तीन टाइम हम ऐसा ही करेंगे। जब हम सब्जी खाएंगे तो आलू एकदम से मैश नहीं होंगे, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है सब्जी इसकी। तो यहाँ पर mashroom के साथ हम इसकी सब्जी बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है आलू। और मेरे पास यहाँ पर मटर की मात्रा भी कम थी, तो यहाँ पर हम कम मसालों में कम तेल में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और अच्छी सब्जी बनाकर तैयार करेंगे। आलू में तो दिखने में लग रहा है बहुत ही ज़बरदस्त कलर आया है, क्रिस्पी भी हो गए हैं। ऐसे में सब्जी के साथ में जाते ही ये घुलेंगे नहीं, बल्कि अच्छे से यहाँ सेप बनी रहती है इसकी। बस तेल हमारा वही तेल लेना है, एक्स्ट्रा तेल नहीं लेना। थोड़ा सा यहाँ पर सरसों के दाने, थोड़ा सा जीरा डालेंगे। भुनने के बाद हम इसमें जो प्याज और लहसुन हमने ग्राइंड किया था उसको डाल देंगे। प्याज और लहसुन को हमने कच्चापन पूरी तरीके से निकालना है, तब तक यहाँ पर धीमी आंच पे हम इसको भूनते जाएंगे। प्याज और लहसुन अच्छे से भून गया, अब इसमें टमाटर डाल देते हैं जो हमने ग्राइंड किए थे, मिला लेते हैं बढ़िया से।
अब देखा होगा हमने सिर्फ दो चम्मच तेल का ही यहाँ पर इस्तेमाल किया, इसी में हमारी इतनी टेस्टी सब्जी बन के तैयार हो गई है। कभी हम बहुत सारी मेहनत कर लेते हैं, सब्जी में वो स्वाद ही नहीं आ पाता, लेकिन सिंपल सी सब्जी में कभी इस तरीके से बनाकर आप देखेंगे आपको अच्छी लगेगी। नमक डालेंगे थोड़ा सा, यहाँ पर ज़्यादा भी मसाले ऐड नहीं करने पड़ते हैं। थोड़ा सा मैंने धनिया पाउडर लिया है, थोड़ी सी लाल मिर्च ली है, बढ़िया से यहाँ पर कलर देने के लिए काश्मीरी लाल मिर्च ली है। वैसे तो हमने यहाँ पर हरी मिर्च का इस्तेमाल कर रखा है। और थोड़ा तीखा कम ज़्यादा अपने हिसाब से आप कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो, लाल मिर्च यहाँ पर स्किप भी कर सकते हो। मैंने यहाँ पर एक पैकेट के बराबर मैगी का मसाला पाउच था मेरे पास, वो मैंने डाल दिया है। भूनने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसको ग्रेवी को अच्छे से पकने देते हैं, ताकि जो सूखे मसाले हमने इसमें ऐड किए हैं वो भी अच्छे से यहाँ पर पक जाए। मसाले अच्छे से पक गए, अब इसमें डालेंगे हम हरी वाली मटर। तो मैंने यहाँ पर अभी इनको थोड़ा सा बॉयल कर लिया था, साथ ही में हम mashroom डालेंगे। mashroom जो छोटे वाले साइज़ के थे उनको मैंने यहाँ पर कट करने का रखा है, बाकी जो बड़े साइज़ के थे उनके मैंने दो दो पीस यहाँ पर कट कर रखे हैं। तो जो ज़्यादा सिंक हो जाते हैं और खाने में इसका बहुत अच्छा क्रंच आता है, तो मैंने इसके बड़े बड़े टुकड़े रखे हैं। तो इसी तरीके से हमने चंक से रखना है। mashroom मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे अपने ये आलू जो हमने यहाँ पर फ्राई कर रखे थे। आलू एक ऐसी सब्जी है जो दाल से लेकर सब्जियों से लेकर हर चीज़ के साथ परफेक्ट जाती है। तो आप भी इस तरीके की सब्ज़ी एक बार ज़रूर से बनाकर तैयार करें। हम थोड़ा सा इसको कवर कर लेंगे ताकि जो mashroom है हल्का से यहाँ पर अच्छे से थोड़े से सॉफ्ट हो जाए, ज़्यादा नहीं, एकदम से हमने इनको ज़्यादा नहीं पकाना है। बाकी सब्जियाँ हमारी ऑलरेडी यहाँ पर पक चुकी हैं, बस बराबर मिला लीजिएगा और ये जल्दी बन के तैयार हो जाती है ये सब्ज़ी। बढ़िया से इसको मिलाने के बाद हम इसमें ऊपर से धनिया डाल दीजिएगा, थोड़ी सी कसूरी मेथी भी आप थोड़ा सा क्रश करके यहाँ पर भून के डाल सकते हो। फिर से यहाँ पर हम ढक्कन लगा लेते हैं और थोड़ा सा और यहाँ पर पकने देते हैं। बस कुछ मिनट बाद हम यहाँ पर इसकी प्लेटिंग करेंगे। तुरंत ही इसको आप गर्मा गर्म में सर्व करें। गर्मा गर्म सब्जी के साथ सुबह बना सकते हो, दिन में बना सकते हो या रात को बना सकते हो। तो ऑल टाइम फेवरेट हमारी matar mashrum आलू की ये सब्जी बन के तैयार हो गई है। आशा करती हूँ आज की recipe आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। और यदि recipe ज़रा भर भी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट recipe के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.